नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल jeera rice की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, लेकिन हमारी ये रेसिपी लेफ्ट ओवर राइस के साथ बनेगी। jeera rice की इसी रेसिपी को अगर आप fresh rice के साथ बनाना चाहती हैं, कैसे बनाएंगी इसकी रेसिपी भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी, तो डिटेल्ड रेसिपी के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। तो चलिए jeera rice बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले लो फ्लेम में मैंने kadhai गैस पर चढ़ा दिया है और अब हम इसमें बड़े चम्मच से दो चम्मच घी डाल देंगे। घी मेल्ट होना शुरू हो जाए तब हम इसमें दो तेज पत्ता, बड़े चम्मच से एक चम्मच जीरा, दस से पंद्रह जीरा लगाया हुआ हरी मिर्च और खड़े गरम मसाले डालेंगे। खड़े गरम मसालों में मैंने दालचीनी, लौंग, इलायची, शाह जीरा, शाह मिर्च और काली मिर्च का यूज़ किया है। अब हम इसमें कड़ी पत्ता डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को fry करना है। लो टू medium flame में हम इन्हें fry करेंगे। आप देख सकती हैं कड़ी पत्ता और बाकी की सारी चीज़ें अच्छे से fry हो चुकी हैं। तो अब हम इसमें जो चावल हमारे पास है इसे डाल देंगे। यहाँ मैंने Basmati rice का यूज़ किया है। चावल डाल देने के बाद अब इसे medium flame में हम अच्छे से इन सारी चीज़ों के साथ मिक्स करेंगे, fry करेंगे थोड़ी देर के लिए। इन सारी चीज़ों के साथ लो टू medium flame में हम इसे मिक्स करेंगे। आप देख सकती हैं ये सारे मसाले चावल के साथ मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक और काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। काली मिर्च का पाउडर मैंने छोटे चम्मच से चार चम्मच यूज़ किया है। आप अपने हिसाब से इसे घटा या बढ़ा सकती हैं। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर तक और fry कर लेंगे। आप देख सकती हैं चावल अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। अपने मन पसंदीदा किसी भी सब्ज़ी के साथ आप jeera rice को खा सकती हैं। तैयार है लेफ्ट ओवर राइस से बन जाने वाली jeera rice की ये रेसिपी। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। साथ ही डिटेल रेसिपी देखने के लिए डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियोज़ अगर अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.